हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing good. मैं फिर से आ गई आप लोगों के लिए न्यू रीडिंग लेकर एंड आज की रीडिंग में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि आप लोगों के रिश्ते का क्या फ्यूचर है। आप लोग चाहे आप रिकन्सिलेशन के पर्पज़ से देख रहे हैं, मैरिज के पर्पज़ से देख रहे हैं, जिस भी पर्पज़ से देख रहे हैं, आप लोगों के रिश्ते का क्या फ्यूचर है, क्या रीयूनियन होगा, चाहे वो as a form of marriage हो, रिकन्सिलेशन हो, सोल लेवल पर हो, जिस भी तरह से आप चाहते हैं, क्या आप कभी उस तरीके से एक हो पाएंगे, रीयूनाइट हो पाएंगे, यूनाइट हो पाएंगे, मैरिज हो पाएगी, एंगेजमेंट हो पाएगी, सेपरेशन फेज ओवर हो के रिकन्सिलेशन हो पाएगा? तो आखिर आप दोनों के रिश्ते का क्या फ्यूचर है, आप दोनों कब एक होंगे एंड इस टाइम आपके पर्सन की current feelings क्या हैं एंड उनका नेक्स्ट मूव क्या होगा, इस रिश्ते का क्या फ्यूचर है एंड द टाइम फ्रेम जिसमें आपका reunion, reconciliation, marriage, each and everything जो आप चाहते हो वो चीज़ें रियल में हो जाएंगी, वो भी मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ। हमारे पास हैं दो piles, pile number one this moisturiser and pile number two this face wash. तो आपको जो सा भी पाइल अट्रैक्ट कर रहा है उसको चूज़ करना है एंड वहाँ से अपनी वीडियो को देखना स्टार्ट करना है। बट स्टिल ये जनरल रीडिंग है, अगर आपसे वो वाला पाइल रेजोनेट ना करे जो आपने चूज़ किया है तो आप दूसरा पाइल भी चेक कर सकते हैं। विदाउट वेस्टिंग मच टाइम चलते हैं रीडिंग की ओर। वेलकम पाइल वन, जिन्होंने ये ब्यूटीफुल सा मॉइस्चराइजर यूज, चूज़ किया है। हम लोग इस वीडियो में चेक करने वाले हैं, इस रीडिंग में चेक करने वाले हैं कि आपके रिश्ते का, चाहे आप किस भी पर्पज़ से चाहते हैं, मैरिज चाहते हैं, रिकन्सिलेशन चाहते हैं, रीयूनियन चाहते हैं, जो भी आप चाहते हैं, इसका क्या फ्यूचर है। फा-, आ, फाइनल में आप लोग रीयूनाइट कब होंगे, आप लोगों की मैरिज कब होगी एंड <clears throat> आप लोगों की partner की current feelings क्या हैं, क्या वो आपको हाल फिलहाल में मिस करते हैं एंड रीयूनियन होगा तो वो कब होगा, जिस लेवल का भी रीयूनियन आप चाहते हैं वो होगा तो वो कब होगा। तो इस रीडिंग में हम ये सब चीज़ें चेक करने वाले हैं। I am damn sure ये रीडिंग आपको पसंद आएगी। ये टाइमलेस रीडिंग है, जब भी देखेंगे रेजोनेट करेगी। रेस्ट ही जनरल रीडिंग है, तो ज़रूरी नहीं है सभी बातें सभी के लिए हों, जो बातें आपके लिए हैं उसको पिक कीजिए एंड बची हुई को जाने दीजिए। ओके, सो आइए चेक करते हैं कि आपके कार्ड्स क्या कहते हैं पाइल वन। एंड, uh, आपका फर्स्ट कार्ड है five of swords, second card है द मैजिशियन, थर्ड कार्ड है ten of swords, फोर्थ कार्ड है four of pentacles and fifth card है द डेविल. इसके बाद हम और कार्ड्स भी चेक करने वाले हैं, पहले हम इन कार्ड्स को रीड कर लेते हैं। तो Taurus, Virgo, Capricorn, Scorpio, Gemini, Libra, Aquarius, आप या आपके person sun, moon, Venus, rising sign में हो सकते हैं। मैं आपको बता दूं यहाँ पर कि आपके पर्सन बहुत ज़िद्दी हैं, स्टबर्न हैं, किसी की नहीं सुनते, जो बात बोल दी है उन्होंने उसी पे फोकस करेंगे, चाहे रिश्ता कितना भी बिगड़ जाए। काफ़ी ज़्यादा ज़िद्दी हैं चीज़ों को लेकर। पहले बात नहीं करते हैं, आपकी सुनते नहीं हैं, एंड then जब आप बात करना बंद कर देते हो, कम कर देते हो, तो आपको स्पाई करते हैं, आप आपके स्टेटस चेक करते हैं, आपके बारे में औरों से पूछते हैं, बट स्टिल खुद से जाहिर नहीं करते कि उन्हें आपकी फ़िक्र है, क्योंकि खुद तो जिद में रहना है, ईगो में रहना है। एंड uh, ऐसा इसलिए एक्चुअल में क्योंकि इस पर्सन ने हर एक से लाइफ में धोखा खाया है, इसके अपनों ने ही इसको धोखा दिया है, जिसकी वजह से ये स्टबर्न हो गए हैं, जिद्दी हो गए हैं, रिश्तों पे इनका ज़्यादा बिलीव नहीं है एंड uh, किसी की ये पर्सन सुनते भी नहीं हैं। इन इनके घर में इनकी फैमिली डोमिनेटिंग हो सकती है, इनके फादर डोमिनेटिंग हो सकते हैं, इनकी मदर डोमिनेटिंग हो सकती है, या फिर कोई इनकी वाइफ या फिर कोई थर्ड पार्टी जिसके साथ ये रोमांटिकली कनेक्टेड हैं, वो काफ़ी इस तरह की डोमिनेटिंग लेडी हैं या इस तरह के डोमिनेटिंग मैन हैं जो इनको पूरी तरीके से अपने इशारों पर चलाते हैं। ठीक है, ये चाहकर भी उस रिश्ते से निकल नहीं पाते, उनकी फ्रस्ट्रेशन ये आप पर निकालते हैं, उनका गुस्सा ये आप पर निकालते हैं, एंड then ये सॉरी भी नहीं बोलते हैं एंड ईगो में रहते हैं, चीज़ों को जल्दी से एक्सप्रेस नहीं करते हैं एंड uh, जब आप बात नहीं करते आपको स्पाई करते हैं, आपके बारे में और, औरों से पूछते हैं, बट खुद से एग्री नहीं करते हैं कि इन्हें आपकी फ़िक्र है। हर एक के लिए सभी मैसेजेस नहीं होंगे, कुछ मैसेजेस कुछ लोगों के लिए होंगे, कुछ मैसेजेस कुछ लोगों के लिए होंगे। तो जो मैसेजेस आपके लिए हैं आपको उन्हीं को पिक करना है, बचे हुए को जाने दीजिए। और अगर आपको लगता है कि पाइल वन रेजोनेट नहीं कर रहा तो आप पाइल टू भी चेक कर सकते हैं। ये पर्सन काफ़ी कॉन्फिडेंट है इनकी लाइफ में, इनकी लाइफ में नेम, फेम, पैसा, तरक्की सब कुछ है, सिवाय अच्छे रिश्तों के। अच्छे रिश्ते इनके पास नहीं हैं। मदर हो, फादर हो, स्टेप मदर हो, स्टेप फादर हो, वाइफ हो, हस्बैंड हो, कुछ रिश्ते ऐसे हैं जिन्होंने इनको बहुत पेन दिया है, जिसकी वजह से इनका रिश्तों पर से विश्वास उठ गया है, जिसकी वजह से ये ज़िद्दी हो गए हैं, स्टबर्न हो गए हैं। अगर किसी से इमोशनली कनेक्टेड भी होते हैं तो ये डर जाते हैं, घबरा जाते हैं, इन्हें feelings एक्सप्रेस करने में डर लगता है एंड बहुत ज़्यादा सप्रेस करके feelings को बैठते हैं। यहाँ पर ये कोई डाउट नहीं है कि आपको खोना नहीं चाहते, ये आपको बहुत चाहते हैं, ये आपको मिस भी करते हैं, लेकिन ये कभी भी खुद से एग्री नहीं करते कि ये आपको चाहते हैं या फिर ये आपको बहुत मिस करते हैं।
ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। दैट मीन्स हर एक का मन करता है कि प्यार हो तो इजहार भी हो, किसी के मुंह से हम अपने लिए कुछ अच्छे वर्ड्स भी सुने, बट ये पर्सन बिल्कुल एक्सप्रेस नहीं करते हैं। कभी करेंगे भी तो बहुत लिमिटेड वर्ड्स में करेंगे और ऐसा लगेगा कि अगले ही मैसेज में उनके वो वर्ड्स ही गायब हो गए, उनके वो इमोशंस ही गायब हो गए, उनका वो टॉपिक ही गायब हो गया। अगर कुछ करेंगे भी एक्सप्रेस तो उसके बाद दो तीन दिन पाँच दिन बिल्कुल बात नहीं करेंगे, जैसे पता नहीं <laughs> कितना डर गए हो। सीरियसली ऐसी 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 एनर्जीज यहाँ पर हैं। जो पर्सन का नेम फेम पैसा जॉब बिजनेस इतनी अच्छी है, वो पर्सन रिश्तों से इतना डरता है या डरती है। डेविल एनर्जीज यहाँ पर हैं। हो सकता है कि किसी ने नेगेटिव वाइब्स भी छोड़ी हो, कुछ किया हो, वो भी पॉसिबल है। नेगेटिव एनर्जीज भी पॉसिबल है, ब्लैक मैजिक भी पॉसिबल है। आपके पर्सन पे थर्ड पार्टी सिचुएशन ने किया है या फिर इनके अपने ही किसी फैमिली मेम्बर ने किया है एंड आफ्टर मैरिज आप लोगों का सेपरेशन है। कुछ लोगों के लिए वो पॉसिबिलिटीज़ भी यहाँ पर हैं। तो यस, ये पर्सन आपको बहुत मिस करते हैं, लेकिन ये पर्सन उन चीज़ों को जताते कभी नहीं है बिकॉज ये बहुत ज़्यादा ज़िद्दी हैं, ईगो में रहते हैं एंड रिश्तों से डरते हैं, इमोशन से डरते हैं, इमोशंस को फील करते हुए डरते हैं, उन्हें एक्सेप्ट करते हुए डरते हैं, उन्हें एक्सप्रेस करते हुए डरते हैं। वैसे ये पर्सन काफ़ी बुद्धिमानी है, वाइज हैं, अच्छे पढ़े लिखे एजुकेटेड हैं, बट स्टिल जो कमियां हैं वो यही हैं और जो कि बहुत मेजर इशू है आपके रिश्ते को लेकर। मैं समझ सकती हूँ कितना पेनफुल है ये। एंड और कार्ड्स हम लोग चेक करते हैं। नेक्स्ट कार्ड है किंग ऑफ समर, बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है। देखिए, इस पर्सन के दिल में बहुत लव है, इस पर्सन के दिल में बहुत लव है। ये ये मेच्योर है, काफ़ी वार्म हार्टेड है, डिवोटेड है, ऑनरेबल है। इस पर्सन के दिल में बहुत लव है, बहुत आ, प्यार भरा इनका दिल है। रोमांटिक ये पर्सन है, ट्रस्ट ये पर्सन करते हैं, बाय हार्ट ये पर्सन बहुत अच्छे हैं एंड रियल में ये पर्सन आपको बहुत लव भी करते हैं। तो प्रॉब्लम यहाँ पे क्या है? प्रॉब्लम यहाँ पे इनके कुछ बैड एक्सपीरियंसेस हैं, कुछ डोमिनेटिंग रिश्ते हैं जिनके कंट्रोल से ये तंग आ चुके हैं एंड ये हर रिश्ते को उसी निगाह से देखते हैं। ये पर्सन आपके लिए इमोशनल है, ये पर्सन कैंसर पाइसेस स्कॉर्पियो भी हो सकते हैं। ये पर्सन आपको बहुत लव करते हैं, आपकी फ़िक्र करते हैं, आपको मिस करते हैं एंड ये पर्सन काफ़ी मेच्योर भी है एक्चुअल में रिश्तों को संभालने के लिए। कोई टीनेजर की या फिर टीनेजर तो नहीं मैं कहना चाहूँगी बिकॉज एटीन प्लस के लिए ही है ये चैनल, बट स्टिल ये मुझे कोई ऐसी एनर्जी नहीं दिखाई देती कि नए नए कॉलेज बॉयज़ या गर्ल्स हैं, वो एनर्जी यहाँ पर नहीं है।
फाइव ऑफ समर, वहाँ पे फाइव ऑफ सॉर्ड्स था, यहाँ पे फाइव ऑफ समर है, जो कि अगेन बताता है कि आप लोग अगर अपने लव को एक्सप्रेस भी करते हैं तो ये पर्सन कोई जवाब नहीं देते हैं। ये पर्सन को ट्रस्ट इशू है, हो सकते हैं trust issue and rest thing. दो बार फाइव आया है तो आपके लाइफ में ब्यूटीफुल चेंजेस होने वाले हैं। एंड नेक्स्ट कार्ड आया है हमारा सेवन ऑफ ऑटम। बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है, बहुत ही नाइस कार्ड है, जो कि ये बताता है कि पेशेंस रखिए, क्योंकि बहुत काम आपने कर लिया है, लेकिन जब बहुत काम करके रिजल्ट ना मिलने को आए तो पेशेंस रखने चाहिए, बिकॉज उन एफर्ट्स के रिजल्ट या फिर उन फ्रूट्स को पकने में टाइम लगेगा। एंड जब फ्रूट्स पक जाएंगे तो वो कहाँ जाएंगे, वो ऑटोमेटिकली आप ही के पास आएंगे। द ड्रीमर, द ड्रीमर ये पर्सन हो सकते हैं, बहुत मनमौजी हो सकते हैं, फ्यूचर के लिए ऑप्टिमिस्टिक हो सकते हैं, इनके बहुत सारे ख्वाब हो सकते हैं, बहुत सारे गोल्स हो सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं जो लाइफ पर्पस हो इनका, एंड इन्हें बहुत कुछ करना हो। पेट लवर ये पर्सन हो सकते हैं, आप पेट लवर हो सकते हैं। टू ऑफ ऑटम बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है आपके। ये कार्ड्स बताते हैं कि अगर आपका रीयूनियन रिकन्सिलेशन देखा जाए कि कब होगा, तो मुझे दिखाई देता है सीज़न की बात करूं तो summer season, autumn season. Summer season और ऑटम सीज़न में आप लोगों के रीयूनियन की पॉसिबिलिटी है। सो गाइस, समर और ऑटम आपके लिए परफेक्ट सीज़न है for reunion, reconciliation, marriage and all. And अगर बात की जाए कि आपके लिए डिवाइन का क्या मैसेज है, तो वो बहुत ही ब्यूटीफुल सा मैसेज है। अपनी लाइफ में फ़न लेकर आओ, एंजॉय लेकर आओ। जगल करने से अगर चीज़ें सोल्व ना हो पाए तो जगल करना छोड़ दो। जो चीज़ें आपको हैप्पीनेस दे रही हैं, तरक्की दे रही हैं, एंजॉयमेंट दे रही हैं, उन चीज़ों को अधेयर करो। एंड जो चीज़ें अभी वर्क नहीं कर पा रही हैं, जो कि मैंने ऑलरेडी बोला कि डिवाइन टाइमिंग कुछ कोई चीज़ होती है, या फिर कोई फ्रूट्स को अगर ऐसा है कि हम पेड़ लगा देते हैं और दिन रात उसकी सेवा करते हैं तो उससे होगा कुछ नहीं। फ्रूट्स का जो टाइम होगा वो टाइम लगेगा ही लगेगा, समझ रहे हैं आप? तो उन फ्रूट्स को पकने में जो टाइम लगेगा वो लगेगा ही लगेगा। एंड जगल करना छोड़ दो एंड अपने टैलेंट, अपनी सोच, मल्टीटास्किंग की बजाय कुछ चीज़ों पे कंसंट्रेट करो जो आप परफेक्टली कर सकते हो। आप एक साथ बहुत सारी चीज़ों को लेकर चलते हो एंड परफेक्शन किसी में भी नहीं आ पाती है। समटाइम हेल्थ ख़राब हो जाती है, समटाइम फाइनेंशियल इश्यूज हो जाते हैं, समटाइम रिश्तों में तो ऑब्वियसली मुझे दिखाई देता है कि बहुत स्ट्रेस है और ये स्ट्रेस का इफ़ेक्ट और चीज़ों पर भी पड़ता जा रहा है डे बाय डे।
सॉरी फ्रेंड्स, बाहर म्यूज़िक बज गया था तो मुझे थोड़े टाइम के लिए पोज लेना पड़ा। एंड नेक्स्ट आप लोगों के लिए इस जर्नी में एडवाइस कार्ड है कि अपने पर्पस को, अपने ट्रू पर्पस को, अपने सोल पर्पस को एम्ब्रेस करो, न्यू एडवेंचर्स पे निकलो, न्यू गोल्स को हासिल करो। जो चीज़ें अभी वर्क नहीं कर रही हैं उन्हें भगवान पर छोड़ दो एंड ट्रस्ट रखो अपने आप पर, ट्रस्ट योर सेल्फ। ओके, बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड्स हैं आपके। समर और ऑटम आपके लिए परफेक्ट सीजन है। और अगर ईयर बताऊं कि आपका कब तक रीयूनियन हो जाएगा तो मैक्सिमम जो ये वीडियो देख रहे हैं मुझे लगता है कि आप लोगों के रीयूनियन का टाइम विद इन अ ईयर है। दैट मीन्स 21 में आपके रीयूनियन की काफ़ी अच्छी पॉसिबिलिटी है। अब वो रीयूनियन मैरिज के पर्पज़ से है, सोल लेवल पर है, स्पिरिचुअल लेवल पर है, रिकन्सिलेशन लेवल पर है, but within a year that means 21 के ऑटम या समर में आपके रीयूनियन के चांसेस काफ़ी ज़्यादा अच्छे रहेंगे। रेस्ट अगर कुछ लोगों की एनर्जीज इम्बैलेंस हो जाती हैं तो चीज़ें 22 तक भी जा सकती हैं, बट वो टाइम फ्रेम काफ़ी कम लोगों के लिए है। एंड आपको क्या करना है मैंने ऑलरेडी बता दिया है। एंड जो चीज़ें वर्क नहीं कर रही हैं उनके लिए एफर्ट्स लगाना छोड़ दीजिए, जो वर्क कर रही हैं उन पर एफर्ट लगाइए। जब उनसे आपको पॉजिटिविटी मिलेगी, पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलेंगे, तो जो नहीं वर्क कर रही हैं वो भी वर्क में आएंगी, वो भी पैशन में आएंगी और वो भी रियल लाइफ में आपके एग्जिस्ट करेंगी। एंड रेस्ट आप लोगों का लाइफ में ब्यूटीफुल चेंजेस आने वाले हैं। चेंजेस ब्यूटीफुल हों या नेगेटिव हों, एक्सेप्ट करने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है, बिकॉज हम ह्यूमंस ऐसे होते हैं कि जिन चीज़ों के साथ रहना सीख जाते हैं उन्हीं चीज़ों के साथ रहना सीख जाते हैं। तो इन ब्यूटीफुल चेंजेस को एक्सेप्ट करो, अपनी लाइफ में एंजॉय करो, खुद पे ट्रस्ट रखो एंड फ्यूचर के बारे में ज़्यादा टेंशन मत करो। जितना खुद को वेल सेटल करोगे, वेल बैलेंस करोगे, emotionally, mentally, physically, practically and health wise, जितना अपने आप को सिक्योर करोगे, ग्रो करोगे, उतना ही जल्दी ये रिश्ता खींचकर आपकी तरफ आएगा एंड रीयूनियन की तरफ जाएगा। हो सकता है आप या आपके पर्सन इस रिश्ते को बहुत मैनिफेस्ट करते हो, आप तो वैसे स्पिरिचुअल वे में मैनिफेस्ट करते हो और ये पर्सन इनडायरेक्ट वे में मैनिफेस्ट करते हो कि इससे अच्छा मुझे लाइफ partner नहीं मिल सकता। लेकिन हाँ, वो एग्री नहीं करेंगे आपके सामने, बट बाय हार्ट वो ये मैनिफेस्ट करते हैं। तभी डिवाइन ने अभी तक आपको इस होप में रखा है कि रिकन्सिलेशन होगा, मैरिज होगी एंड ऑल। ठीक है, तो 21 में, 22 में बहुत पॉसिबल चांसेस रहेंगे आपके रीयूनियन, मैरिज, रिकन्सिलेशन के। तो ये थी जिन्होंने पाइल वन चूज़ किया आपकी रीडिंग कि आखिर आप लोग कब एक होंगे। तो 21 मैक्सिमम लोगों के लिए एंड कुछ लोगों के लिए 22 भी दिख रहा है। सीज़न मुझे दिख रहे हैं समर और ऑटम। एंड वन मोर थिंग, हो सकता है आपको टू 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 और five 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 angel numbers बहुत ज़्यादा दिखाई देते हो। एंड करंट feelings की बात की की जाए तो ये पर्सन अभी भी कुछ एक्सप्रेस करने को रेडी नहीं है। सोच बहुत ज़्यादा रहे हैं, इमोशनल बहुत ज़्यादा है, बट एक्सप्रेस करने की पोजीशन में नहीं है। बट सिमिलर वे में ये पर्सन आपको खोना भी नहीं चाहते। दोनों तरह से एनर्जीज चल रही हैं, ठीक है। तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि रेजोनेट की होगी, पसंद आई होगी। फॉर मोर क्लैरिटी आप लोग पर्सनल पेड रीडिंग्स भी बुक करा सकते हैं। Bye for now, have a good day, take care, love you everyone. Welcome pile two, जिन्होंने ये ब्यूटीफुल सा वाओ का उपटन फेस वॉश चूज़ किया था। हम लोग इस रीडिंग में चेक करने वाले हैं कि आपके पर्सन एंड आप कब रीयूनाइट होंगे, आप लोगों की कब मैरिज होगी, कब आप लोग रिकन्सिलेशन होंगे, जिस भी नज़रिए से आप रीयूनियन चाहते हैं वो रीयूनियन कब होगा, हम इस रीडिंग में वो चेक करेंगे। एंड ये टाइमलेस रीडिंग है, जब भी देखेंगे रेजोनेट करेगी। प्लस ये जनरल रीडिंग है तो ज़रूरी नहीं है सभी बातें सभी के लिए हों, जितनी आपसे रेजोनेट करे उसको रखें एंड बचे हुए को जाने दें। एंड साथ में हम ये चेक करेंगे इस रीडिंग में कि आपके पर्सन की current feelings क्या हैं एंड वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, क्या वो आपको मिस करते हैं, ये सब चीज़ें भी हम चेक करने वाले हैं। तो विदाउट वेस्टिंग मच टाइम चलते हैं रीडिंग की ओर एंड चेक करते हैं कि कार्ड्स क्या कहते हैं। सो फर्स्ट कार्ड है आपका four of swords, second card is six of cups, next card is five of pentacles. अगर आपको लगे कि ये पाइल आपसे रेजोनेट नहीं कर रहा तो आप पाइल नंबर वन भी चेक कर सकते हैं। Next is six of rods and the next is the lovers. और भी कार्ड्स हैं वो हम बाद में चेक करेंगे, पहले हम इन्हीं को रीड कर लेते हैं। Gemini, and Gemini is very strong, prominent here, Taurus, Virgo and Cancer, Pisces, Aries, Leo, Sag, Libra, Aquarius. Sun, moon, Venus rising में आपके या आपके पर्सन के जोडियक साइन ये हो सकते हैं। स्कॉर्पियो भी आप या आपके पर्सन हो सकते हैं। वैसे तो ऑलमोस्ट सभी साइन यहाँ पे मुझे दिखाई देते हैं, ठीक है, लेकिन जेमिनाई यहाँ पे बहुत प्रोमिनेंट है, स्कॉर्पियो यहाँ पे बहुत प्रोमिनेंट है। चलते हैं हम लोग रीडिंग की ओर। एंड मुझे करंट एनर्जीज इनकी ऐसी दिखाई देती है। पहले मैं आपके कनेक्शन के बारे में कुछ चीज़ें बताना चाहूँगी। सोलमेट या फिर ट्विन फ्लेम कनेक्शन में आप लोग हैं। आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हैं, धार्मिक हैं, डिवाइन यूनिवर्स, एंजल्स में विश्वास रखने वाले हैं। आप लोगों को angels numbers five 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 five, six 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 six, four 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 हो सकता है बहुत ज़्यादा दिखते हों, ठीक है। आ, हो सकता है राहु की महादशा, अंतर्दशा आपकी कुंडली में चलती हो। एंड uh, वीनस, वीनस आपकी कुंडली में काफ़ी अच्छा हो, ये पॉसिबिलिटी भी है। फाइनेंशियली कुछ प्रॉब्लम हो सकती है आपके आपके पर्सन की लाइफ में। आपका सोलमेट कनेक्शन हो सकता है, ट्विन फ्लेम कनेक्शन हो सकता है, या आपके चाइल्डहुड फ्रेंड हो सकते हैं, या फिर ये पर्सन आपसे एज में छोटे हो सकते हैं, आप इनसे एज में छोटे हो सकते हैं। कुछ लोगों के लिए एज गैप काफ़ी ज़्यादा भी हो सकता है एंड वहीं कुछ लोगों के लिए बस साल दो साल का एज गैप हो, ऐसी पॉसिबिलिटी भी है। हम उम्र हो आप लोग, ठीक है। तो बात की जाए करंट एनर्जीज की, तो करंटली ये पर्सन आपको बहुत मिस कर रहे हैं, बहुत लव करते हैं आपसे, आपसे रीयूनियन चाहते हैं, रिकन्सिलेशन चाहते हैं, मैरिज चाहते हैं, आपको विन करना चाहते हैं विथ फैमिली एंड सोसाइटी। कुछ लोगों की लाइफ में, कुछ लोगों के पर्सन की लाइफ में फैमिली इशू एंड अदर्स की लाइफ में फाइनेंशियल इशू दिखाई देता है। एंड साथ ही में ये भी दिखाई देता है कि आप लोग इस पर्सन के पीछे भाग भाग के भाग भाग के इसको मना मना के एंड इस रिश्ते पे एफर्ट कर करके थक गए हो एंड अब आपने डिवाइन को ये चीज़ें सौंप दी हैं। अब आपको डिवाइन पर पूरा का पूरा भरोसा है और डिवाइन का भी ये रिप्लाई है कि आपका रिलेशनशिप, आप और आपके लव्ड वन सेफ हैं। So you guys don't have any need to get worry, okay. तो डिवाइन भी यही कहना चाहती है कि आपको टेंशन लेने की, परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप और आपके पर्सन दोनों ही वेल सिक्योर हैं, वेल बैलेंस हैं, उनकी प्रोटेक्शन में हैं आप और आपका रिश्ता। इन पर्सन का, दैट मीन्स आपके पर्सन का कोई बिजनेस, कोई कारोबार, कोई रुतबा काफ़ी अच्छा हो सकता है। देश विदेश में जाकर काम कर सकते हैं, करते होंगे, ऐसा भी हो सकता है, या फिर इनके देश विदेश से के लोगों से इनके काफ़ी ज़्यादा कांटेक्ट हो, वो चीज़ों की भी पॉसिबिलिटी है। इस रिश्ते में बहुत अभी तक स्ट्रगल रहा है, जस्ट लाइक चट्टान, पहाड़ एंड लेकिन आपने गिव अप नहीं किया। जैसे uh, जितना मर्जी आंधी तूफान आ जाए, एक पहाड़ अपने रास्ते से नहीं हिलता, उस तरह से आप अपने रास्ते पे बने रहे। इस रिश्ते के लिए आपने सभी एफर्ट्स लगाए हैं और अभी भी आपने गिव अप नहीं किया है। चाहे आप डिवाइन से प्रे कर रहे हैं, मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं, मेडिटेशन के ड्यूरिंग इनको एनर्जीज भेज रहे हैं, वाइब्स भेज रहे हैं, विजुअलाइज कर रहे हैं, जो भी आप कर रहे हैं, एफर्ट्स तो आप अभी भी लगा रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा लगा रहे हैं। लेकिन हाँ, अब मुझे लगता है कि अब आप चेज़ नहीं करते इन्हें, क्योंकि चेज़ वाली सिचुएशन से आप थक चुके हैं। आप जितना चेज़ करते थे ये उतना ही रन करते थे एंड फाइनली में आपको समझ में आ गया कि आपका रिश्ता क्या है, इसका फ्यूचर क्या है, इसको कैसे बैलेंस करना है, कैसे हैंडल करना है। तो बहुत ही पॉजिटिव कार्ड्स हैं आपके। और कार्ड्स हम चेक करेंगे for more clarity. Nine of spring, nine of spring बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड्स हैं। देखिए, protect the fruits of your labours, prepare for possible challenges that lie ahead, environmental conversation. तो जो भी आप एफर्ट्स लगा रहे हो रिश्ते के लिए, जो भी रिश्ते के लिए कोशिशें कर रहे हो, स्ट्रगल इसमें अभी और बाकी है।
स्ट्रगल इसमें और बाकी है, लेकिन साथ ही में डिवाइन कहते हैं कि अपने रिश्ते को बचा कर रखना भी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ऐसा ना हो कि आप परेशान हो जाएं, एकदम से ब्लॉक कर दें, क्योंकि चाहते तो आप उन्हें हैं, और गुस्से में आके कोई भी ऐसा डिसीजन ना लें जिससे ये आपका रिश्ता बिगड़ जाए, ठीक है। Your next card is two of summer. बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है जो कि ये बताता है फॉलिंग इन लव और making a serious commitment to someone, forgiveness and resolution of a problem. Don't give up, your relationship can be healed. मैं जो कि मैंने ऑलरेडी बताया कि आपके रिलेशनशिप को डिवाइन हील कर रहे हैं, प्रोटेक्ट कर रहे हैं। एंड यहाँ पे डिवाइन बताते हैं कि आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। कमिटमेंट हो, कन्फेशन हो, फॉरगिवनेस हो, जो भी आप चाहते हो कि वो फॉरगिव करें या फॉरगिव, सॉरी बोलें, या जो भी आप चाहते हो, जो भी एक्सपेक्ट कर रहे हो, बहुत जल्दी नियर फ्यूचर में आने वाला है, ठीक है। And your next card is princess of spring, optimistic, enthusiastic, creative and energetic. आप हैं काफ़ी। It's time to go after your dreams. अब ये वो टाइम है कि जब आप अपने ड्रीम्स सिर्फ इस पर्सन को लेकर नहीं, लेकिन जो रियल लाइफ में आप बनना चाहते थे, जो क्रिएटिविटी आप चाहते थे, जो वर्क आप चाहते थे, जो इंजॉयमेंट और पीस आप चाहते थे, जो सुकून आप लाइफ में चाहते थे, वो हैप्पीनेस आप खुद को दो, खुद के लिए जियो, अपने <clears throat> अपनी सीमाओं को क्रॉस करके अपने ड्रीम्स को कम ट्रू करो एंड जो आप चाहते थे उन्हें आप हासिल कर लो। अपनी लिमिट्स को हटाकर के कहने का मेरा मतलब ये है कि अगर <clears throat> किसी क्रिएटिविटी से, किसी प्रोफेशन से आपको डर लगता था, तो उस डर को हटाने की ज़रूरत है। मेरा लिमिट्स हटाने का मतलब ये है कि उस डर को, उस इनसिक्योरिटी को हटाकर ऑप्टिमिस्टिक, एंथुसियास्टिक और अपनी क्रिएटिविटी को बाहर लाओ, एनर्जीज को बाहर लाओ, सुकून, लव, इमोशंस, इंजॉयमेंट, जो भी आप किसी और से चाहते हो वो खुद के लिए, खुद की लाइफ में लेकर आओ, देन वो आपको किसी और से भी डेफिनेटली मिलेगी। ये एंजल देखो, इसके शूज़ देखो, इसके ड्रेस देखो, कितनी एनर्जाइज है। Orange colour, red colour and pink colour, कितने अच्छे से वेल ड्रेस है ये एंजल। एंड ये झूला झूल रही है, अपनी लाइफ का इंजॉयमेंट कर रही है, अपनी लाइफ को इंजॉय कर रही है। बटरफ्लाइज इसके आसपास हैं, हो सकता है आपको बटरफ्लाइज बहुत ज़्यादा देखती हूँ। ऑरेंज कलर आपका फेवरेट हो, रेड कलर आपका फेवरेट हो, पिंक कलर आपका फेवरेट हो। एंड ये एंजल कितनी सजी धजी है, देख रहे हैं आप कितनी कॉन्फिडेंट है और कितनी फुल पावर से अपनी लाइफ को एंजॉय कर रही है। इसका इस टाइम ध्यान अपने partner की तरफ नहीं है, इसका ध्यान सिर्फ और सिर्फ इसके एंजॉयमेंट पे है। तो यही फोकस आपको इस रिश्ते में लेके आना है, आपको खुद के लिए लेके आना है। The next card is king of autumn, compassionate, accomplished, charmistic and gifted. आपका ये रिलेशनशिप डिवाइनली गाइडेड है, गॉड की तरफ से एक बेहतरीन गिफ्ट है। I know कि स्ट्रगल बहुत है, बट स्टिल relationship बहुत अच्छा है तभी तो आप स्ट्रगल भी कर रहे हैं, अदरवाइज़ किसी और के लिए स्ट्रगल कौन करता है। एंड ये पर्सन बहुत ही चार्मिस्टिक हो सकते हैं आपके पर्सन एंड काफ़ी वेल बैलेंस हो सकते हैं। किंग ऑफ ऑटम का कार्ड इनके लिए निकल के आया है। And be assertive when it comes to what you know is right, everything going your way, a good person और कंपनी टू वर्क फॉर। देखिए ये जो पर्सन है ये काफ़ी रॉयल है, बटरफ्लाइज इनके आसपास भी हैं, फ्रूट्स भी हैं। हो सकता है आप, आपको या इनको फ्रूट्स काफ़ी ज़्यादा पसंद हो, ग्रेप्स काफ़ी ज़्यादा पसंद हो। एंड ये जो रिश्ता है ये डिवाइनली गाइडेड जर्नी है, कुदरत की तरफ से एक गिफ्ट है आप लोगों के लिए। एंड ये रिश्ता बहुत जल्दी अपनी रीयूनियन तक जा रहा है, तब तक के लिए भरोसा मत छोड़ो। एंड ये पर्सन भी एक ऐसे पर्सन है जो कि राइट टाइम आते ही, दैट मीन्स कुछ फाइनेंशियल इश्यूज़ हैं इनकी लाइफ में जो कि मैंने ऑलरेडी बताया, कुछ फैमिली इश्यूज़ हैं इनकी लाइफ में, उनको सॉर्ट आउट करते ही ये पर्सन पॉजिटिवली कॉन्फिडेंटली आगे बढ़ेंगे। ये पर्सन इमोशनल होकर कम और प्रैक्टिकल होकर लाइफ में ज़्यादा जीते हैं। एंड इनको पता है कि जब सिचुएशन ठीक होगी रिश्ते में तभी आगे बढ़ा जाएगा। उसके अलावा इस रिश्ते में एफर्ट्स लगाना इनके लिए uh, इनके हिसाब से राइट नहीं है। दैट मीन्स वो ही टाइम को ये और चीज़ों में देना चाहते हैं जो इनके लाइफ के प्राइमरी गोल्स हैं, या फिर जो इन्हें अभी प्रोमिनेंट लगता है, जो जिन चीज़ों की इनकी लाइफ में अभी वैल्यू है अभी उन पे एफर्ट लगाना चाहते हैं। एंड देन राइट टाइम आने पर ये आपके लिए भी एफर्ट्स लगाएंगे। Ace of summer, beautiful beginning, new beginning. Oh my god, oh my god, look like this, look towards this child, कितना क्यूट, कितना इनोसेंट, एक नई जर्नी के लिए रेडी है। पिजन वाइट कलर का कितना स्वीट है, लोटस कितने प्यारे लग रहे हैं। Open your heart to love. अगर आपको लगता है इस रिश्ते का कुछ नहीं हो सकता, इस पर्सन का कुछ नहीं हो सकता, कई बार बहुत गुस्सा आता है, तो अपने हार्ट को खुला रखिए लव को एक्सेप्ट करने के लिए, बिकॉज ये लव बहुत जल्दी आपकी तरफ आ रहा है। The beginning of new intimate relationship और the rebirth of a current one. या तो uh, कोई नया रिलेशनशिप आएगा, बट मैं यहाँ नई रिलेशनशिप की बात इसलिए नहीं कर रही हूँ बिकॉज मैं यहाँ आप लोगों की बात कर रही हूँ। तो इसी पर्सन के साथ आपका रीयूनियन होगा, एक नया साइकिल स्टार्ट होगा। The awakening of psychic abilities और स्पिरिचुअल, देखिए स्पिरिचुअली या फिर साइकिकली आपके पर्सन की आपकी इस रिश्ते में अवेकनिंग हो रही है एंड बहुत जल्दी ये अवेकनिंग का प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। डिवाइनली गाइडेड जर्नी है, डिवाइनली डेस्टाइन टाइम आएगा एंड देन आप लोगों का रीयूनियन रिकन्सिलेशन हो जाएगा। एक तो पता नहीं बार बार क्यों ब्लर आ रहा है। I hope you guys can manage. And मैं अगर सीज़न बताऊं आप लोगों के रिश्ते के फेवरेबल तो वो स्प्रिंग हो सकते हैं, समर हो सकता है, ऑटम हो सकता है। तीन सीज़न हैं जिसमें आपका रीयूनियन, रिकन्सिलेशन, मैरिज, जिस लेवल का आप रिलेशनशिप चाहते हो वो रिलेशनशिप होगा। एंड ये पर्सन स्टेबल कनेक्शन चाहते हैं, आपको लेकर बहुत पैशनेट है, इमोशनल है, सोलमेट हैं आप दोनों एक दूसरे के, बाय हार्ट ये फील करते हैं। फैमिली और फाइनेंशियल इशू को ये पर्सन सॉल्व कर रहे हैं। एंड सेकंड थिंग यहाँ पे बताऊँ मैं कि ईयर कौन सा रहेगा, uh, तो ईयर जो मुझे यहाँ पे दिखाई देता है वो ट्वेंटी वन का सेकेंड हाफ से, ट्वेंटी वन का सेकेंड हाफ से ट्वेंटी टू एंड तक फेवरेबल टाइम रहेगा। अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग टाइम फ्रेम रहेगा। समर, स्प्रिंग, ऑटम सीजन आप लोगों के लिए फेवरेबल फेवरेबल सीजन रहेंगे। एंड टाइम फ्रेम मैंने आपको ऑलमोस्ट बता दिया है। तब तक आपको क्या करना है मैंने वो भी बता दिया है कि अपने ड्रीम्स पर भरोसा रखना है, कॉन्फिडेंट रहना है, खुद के लिए वर्क करना है एंड फ्रूट जब पकेंगे तब पकेंगे, पहले से आ, उनके लिए परेशान नहीं होना है। अपने एफर्ट्स लगा दिए हैं, बीज बो दिए हैं, पेड़ की केयर कर दी है, पानी दे दिया है। रोज़ आप केयर करते हैं, उतनी केयर करते हैं जितनी उसको चाहिए। ज़्यादा केयर करेंगे तो वो पेड़ सड़ जाएगा, गल जाएगा, टूट जाएगा, बिखर जाएगा। तो ज़रूरत से ज़्यादा पानी नहीं देना है, ज़रूरत से ज़्यादा केयर नहीं करनी है, आ, अपने एफर्ट्स लगाने हैं एंड then चीज़ें डिवाइनली गाइडेड टाइम पे एंड राइट टाइम के लिए छोड़ देनी है। तब तक के लिए खुद की लाइफ के लिए जीना है, खुद पे फोकस करना है, अपनी क्रिएटिविटी को एनहांस करना है, अपने इंजॉय के लिए लाइफ को जीना है, अपनी लुक पर, अपनी अपने फैशन स्टाइल पर जो आप लाइफ में चाहते हैं बनना, तब तक उन गोल्स को अचीव कर लीजिए। बिकॉज आपके पर्सन भी अभी यही कर रहे हैं, जिन चीज़ों को वो प्रायोरिटाइज देख रहे हैं अपनी लाइफ में उन चीज़ों को पूरा कर रहे हैं, देन वो आपके पास भी आएंगे। ये उनकी स्ट्रैटेजी है, ये उनकी प्लानिंग है, चाहे वो आपको बताएं चाहे वो आपको ना बताएं। फाइनेंशियली इस टाइम वो काफ़ी ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं, घर परिवार में भी हो सकता है उनके नहीं बन रही है, जिसकी वजह से इस रिश्ते में दूरियां हैं। बट वो बहुत कॉन्फिडेंट हैं, उन्होंने गिव अप नहीं किया है। I know कि आप कई बार डिसअपॉइंटेड हो जाते हैं तो आपको लगता हो कि चीज़ें फेवर में नहीं है, बट उन्होंने गिव अप नहीं किया है। एंड बहुत जल्दी आप लोगों की मैरिज, रिकॉन्सिलेशन, रीयूनियन एंड उस लेवल का कनेक्शन दिखाई देता है जो आप चाहते हैं। तो ये थी पाइल टू आप लोगों की रीडिंग। आई होप कि रेजोनेट की होगी, पसंद आई होगी। फॉर मोर क्लैरिटी आप लोग पर्सनल पेड रीडिंग्स भी बुक करा सकते हैं। Bye for now, good day, take care, love you everyone, thank you so much for watching.